सर्दियों में पालक और मेथी से तो सब कुछ ना कुछ बनाते ही हैं। तो हमें क्या करना पड़ता है, उसको धो के कुछ देर इसको रखना पड़ता है हमें काफ़ी टाइम के लिए, जिससे इसका पानी निकल जाए, जिससे हमारा काफ़ी टाइम वेस्ट हो जाता है। कई बार हमें एकदम से ही धो के इसे बनाना होता है तो हम क्या करेंगे, आज मैं आपको एक टिप्स दूँगी जिसमें हमारा बहुत कम से कम टाइम लगेगा और हम, हमें कोई भी परेशानी नहीं आएगी। आप मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। हम मेथी को अच्छी तरह धो लेंगे और धो के उसको बास्केट में डाल लेंगे। एक मलमल का या कॉटन का कपड़ा लेंगे। अगर जो आपका कपड़ा पतला है तो आप उसको दो तीन, दो या तीन बार फोल्ड कर लेंगे, या आप टोवल भी ले सकते हैं। टोवल बिल्कुल साफ़ सुथरा कपड़ा होना चाहिए और उसमें डालेंगे हम मेथी जो हमने धो ली थी। मेथी को ऐसे डाल देंगे। फिर हम इसे बाँध देंगे। बांधेंगे हम इसे ऐसे कि ये बाहर ना निकल पाए। अगर जो ये बाहर निकल गई तो ऐसे ही फैल जाएगी। हम इसे ऐसे बाँध देंगे। बाँध के इसकी एक, एक पोटली सी बना लेंगे। पोटली बना के हम इसे वॉशिंग मशीन के ड्रायर में डालेंगे और उसमें कुछ टाइम के लिए उसमें चलाएँगे। ये हमारी पोटली बन के तैयार हो गई है। कपड़े धोने वाली मशीन के सुखाने वाले में डाल देंगे इसे और इसे चला देंगे। ये हमारी मेथी सूख के तैयार हो गई है। मैं इसको पोटली को खोल रही हूँ। आप इसको ऐसे ही बांध के रख सकते हैं, बाद में यूज़ कर सकते हैं, लिफाफे में बांध के रखिएगा और उसी टाइम भी आप उसी टाइम भी यूज़ कीजिए, बहुत सही रहेगा आपके लिए। विंटर में जब हमारे हाथ ठंड से ठिठुर जाते हैं तो ये बहुत काम आता है, जब धूप नहीं निकलती है। आप में एक बार मेरी ये टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। और अगर जो आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा और लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा।